हेलो दोस्तों, यहाँ पे हम लोग linear equation in 2 variable का problem practice at 1.1 का question number 2 का solve the following simultaneous equation का fifth वला sum करने वाला है, जो कि ऐसा कुछ है, ठीक है? तो इससे पहले वाली वीडियो आप देख लेना, जहाँ पे मैंने आगे के sums बताया है, मतलब इससे पहले वाले के, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले इसको equation 1 डालना है, और यहाँ पे equation 2 डालना है, ठीक है? हमें इतना पता था, अब मैंने आपको बोला था, हम इसके साथ, 3, 5 के साथ, तो equation 2 को 5 के साथ मैंने multiply किया, तो देखो यह वाली 2 वाल equation क्या हो जाएगी, वह हो जाएगा 5x, इसको 5 के साथ multiply करेंगे, plus 5 into 5, 25y हो जाएगा, ठीक है? और यहाँ पे 5 into यह कितना हो जाएगा? 20 हो जाएगा, इसको equation 3 नाम दे देता हूँ, अब मैंने 2 को use करके 3 बना लिया है, ठीक है? अब मैं पहली वाल equation को as it is लिख देता हूँ, जो की अपनी ऐसी है, तो यह अपनी पहली वाल equation है, ठीक है? तो फिर अब क्या करेंगा? यह आपको पताद है, यह sine q change होता है, जैसे कि अगर मैंने a plus b बोला और उसको मैंने किया minus a minus b से, तो देखो अगर मैंने यह वाले part को open किया, तो यह देखो यह क्या हो जाएगा? a plus b minus a और minus minus plus b, तो आपको समझेगा कि जब हम दूसरा वाला part लेते हैं, तो उसका sine change हो जाता है, अगर हम minus डालेंगे तो, इसलिए मैंने दूसरे का sine change किया, जो कि यह हो जाएगा, तो अब मैं क्या करूंगा? 5x minus 5x, जो कि 0x हो जाएगा, 25y minus 2y कितना हो जाएगा, 23y हो जाएगा, और यहाँ पे 20 plus 3 कितना हो जाएगा, देखो अब य क्योंकि जो पहले हाँ पे minus b ता वो plus b हो जाएगा, इसलिए जो अब यहाँ पे minus 3 ता वो plus 3 हो जाएगा, तो यह कितना हो जाएगा, 20 plus 3 कितना हो जाएगा, 23, मतलब यहाँ पे मैं ऐसा बोलूंगा, 23y कितना हो जाएगा, 23, मतलब मेरा y की value क्या हो जाएगा, 23 by 23, जो की हो ठीक है तो मैं यहाँ पर equation 2 लेता हूँ तो मैं equation 2 मेरा कुछ ऐसा था कि x plus 5y equal to 4 था ठीक है तो यह given है जो कि हमारी second वाली equation थी ठीक है अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा put y equal to 1 देखो अभी यह जो मैंने find किया है y यह इसलिए find किया है ताकि मैं इसको दूसरे में put कर सको तो यहाँ पर y equal to 1 आया तो यहाँ पर यह हो जाएगा x plus 5 times of 1 equal to 4 मतलब यहाँ पर आजाएगा x plus 5 is equal to 4 मतलब आपकी x की value क्या हो जाएगी 4 minus 5 जो की minus 1 हो जाएगा मतलब मेरा x की value minus 1 हो जाएगा और y की value क्या हो जाएगी 1 हो जाएगी यह हमारे solution है simultaneous equation के ठीक है अब इसके बाद 6 वाला सम करते है 6 वाले का कुछ आपको ऐसा कुछ कुछन दिया है 1 by 3 x plus y equal to 10 by 3 ठीक है आपने इससे पहले वाली वीडियो नहीं देखे वो भी देख लो तो आपको बहुत मदद होगी यह सब सम सॉल्फ करने के लिए ठीक है 4 by y is equal to 11 by 4 ठीक है सबसे पहली बात याद रखना अभी है ना में को यह वाला part बना बहुत difficult हो रहा है ठीक है मतलब यह जो नीचे 3 और यह जो 4 रहेगा यह में को problem देगा तो मैं क्या करूँगा पता है पहली बात तो इसको multiply by 3 कर दूँगा तो पूरी equation को multiply by 3 करूँगा तो यह क्या हो जाएगा 3 by 3 x दिखू अलरेड़ी यह है plus 3 y हो जाएगा और यहाँ पर कितना हो जाएगा 10 by मतलब multiply by 3 और यह 3 रहेगा अब यह बात को क्या करूँगा multiply by 4 कर दूँगा तो यह 2 x इंटो 4 हो जाएगा plus यह कितना हो जाएगा 4 by 4 y हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा 11 by 4 into 4 हो जाएगा मतलब देखो हर एक को 4 से मैंने multiply कर लिया हर एक को 3 से कर लिया अब देखो यह कट होगे, यहाँ पर क्या हो जाएगा, x plus 3y, और देखो यह 3 कट हो गया, ठीक है, तो देखो यह जो difficult equation थी, उसको मैंने simple में convert कर लिया, और यह इसको equation 1 नाम देता हो, और फिर यहाँ पर जो आजाएगा, यह 2x into 4 कितना हो जाएगा, 8x हो जाएगा, बहुत यह मेरी equation 1 है, और यह equation 2 ले लेता हूँ मैं, ठीक है, तो यह मेरी 2 equation है, हमको क्या करना है, हमें इन दोनों को, या तो इन दोनों को same बनाना, ठीक है, तो अब दोनों को same बनाने के लिए क्लिए क्या करना पड़ेगा, ठीक है, मैं सबसे पहले इसको multiply by 8 कर लेता हूँ, तो इसको 8 से multiply करूँगा तो same हो जाएगा आपको चीए तो आपको इसको 3 से भी multiply कर सकते हैं तो मैं हापे करूँगा multiply equation 1 by 8 ठीक है तो ये देखो ये क्या हो जाएगा ये हो जाएगा 8x प्लस ये कितना हो जाएगा 8 into 3 24y is equal to 80 हो जाएगा ये मेरा equation 3 हो जाएगा 2 को मैं as it is लिखूँगा तो ये वाला part मेरा as it is हो जाएगा अब क्या करूँगा minus करूँगा minus वाला concept मैंने आपको बता है तो ये क्या हो जाएगा 0x ये कितना हो जाएगा 24 minus just कितना हो जाएगा 23y और ये 80 minus 11 कितना हो जाएगा 69 हो जाएगा ठीक है मतलब मेरी y की value क्या हो जाएगी मेरा यहाँ पर 20 यहाँ पर 23 y कितना हो जाएगा 69 मतलब मैं क्या करूँगा y की value क्या लिखूँगा 69 by 23 जो की मेरा हो जाएगा 1 और 3 मतलब y कितना हो जाएगा मेरा 3 तो देखो अब मैं को y आ गया 3 अब मैं इन दोनों में से कोई भी एक equation ले लेता हूँ तो मैं पहली वाली equation ले लेता हूँ तो यहाँ पर पहली वाली equation क्या जाएगी x plus 3y तो यहाँ पर आपको ऐसा कुछ आ जाएगा x plus 3y is equal to 10 था तो देखो x plus 3y is equal to 10 था तो यहाँ पर मैं y की value क्या put करूँगा जो की हमें आय थी y equal to 3 आय था तो put y equal to 3 तो यहाँ पर मेरा यहाँ यह क्या हो जाएगा x plus 3 into 3 is equal to 10 हो जाएगा तो x plus यह कितना हो जाएगा 9 is equal to 10 तो मेरी x की value कितने होगे 10 minus 9 यह बला पाटे हाँ 2 के minus होगा तो x की value उबर ना देगी तो और मेरा y क्या था 3 था तो यह मेरा answer रहेगा हलो दोस्तो मेरा नाम जतिन शर्मा है IIT Jam Mathematics में मेरा All India Rank 406 था मैं online personal lecture या तो doubt solving रहता है कोई भी class रहेगा, कोई भी topic रहेगा mathematics का, degree का भी रहेगा तो भी चलेगा, आप मुझे call या WhatsApp कर सकते हैं, email address भी मिल दिया है आप subscribe कीजिए चैनल को और ये वीडियो में अगर आपको कुछ भी doubt रहेगा तो आप मुझे facebook या instagram पर पूस सकते हैं मैं आपको reply करूँगा, link description में है